हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class six book R S Aggarwal ICSE board chapter six playing with numbers exercise six C question eight और नाइन को सॉल्व करेंगे। बच्चों, ये एक्सरसाइज सिक्स सी की फिफ्थ वीडियो है। अगर आप क्वेश्चन वन से लेकर सेवन तक की वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक दिया गया है, वहाँ से देख सकते हैं। और बच्चों, इस वीडियो के एंड स्क्रीन में चैप्टर सिक्स की प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। अगर आप एक्सरसाइज सिक्स ए बी और आगे सिक्स डी की वीडियो देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। क्वेश्चन एट है, two vessels contain 104 litres and 91 litres of milk respectively. ठीक है, एक टू वेसल्स है, एक में 104 लीटर है और एक में nineteen ninety one litre milk है। Find the measure of bucket of maximum capacity which can measure the milk of either vessel an exact number of times. तो बच्चों, यहाँ पर एच सी एफ के वाले क्वेश्चंस हैं, तो हम इसका एच सी एफ निकालेंगे। ठीक है, तो वो हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे क्वेश्चन एट है, H C F of 104 and 91। ठीक है, 104 एंड 91। तो कैसे निकालते हैं, 104 को लिखेंगे बीच में, 91 1 पे चला जाएगा, 91 वन ज़ा 91, 4 में से 1 माइनस किया 3 और 10 में से 1 माइनस किया, 10 में से 9 माइनस किया 1। अब हम 91, 91 को 13 से डिवाइड करेंगे तो 13 सेवन ज़ा कितना आता है, 91। तो इसका आंसर क्या आ गया, थर्टीन, थर्टीन आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे रिक्वायर्ड, क्या लिखा हुआ है, कैपेसिटी ऑफ मैक्सिमम कैपेसिटी लिखा हुआ है ना, तो required capacity of bucket is 13 litre of bucket is 13 litres. ठीक है, इस तरह से बहुत इजी है। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। अब हम क्वेश्चन नाइन करते हैं। क्वेश्चन नाइन में क्या पूछा गया बच्चों, use H C F to show that 357 and 1625 are co primes. अब बेटा को प्राइम्स क्या होते हैं, जिनका एच सी एफ 1 आता है। ठीक है ना, तो वो हमारे नंबर्स क्या होते हैं, को प्राइम होते हैं। यहाँ पर हिंट भी दिया गया है, तो इसको हम एच सी एफ निकालते हैं। यहाँ पर H C F of 357 and 1625। ठीक है, तो 1625 बीच में लिखेंगे 357। अब ये किस पे जाएगा, तो बच्चों अब ये देखो ना, आप यहाँ पर 16 है, तो यहाँ पर या तो 3 से हिंट ले लो, 3 फाइव ज़ा 15 होगा, ठीक है। बट आप 357 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे ना, क्योंकि बेटे देखो फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, फाइव टू कैरी होगा तो फाइव थ्री फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन पे चला जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा अपना माइंड लगाना है यहाँ पर, तो इसको हम 4 से करके देख लेते हैं, ठीक है। तो फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, फोर से करेंगे twenty eight, two carry, four five ज़ा ट्वेंटी, और हमने 2 कैरी किया ट्वेंटी टू, टू कैरी हो गया, फिर फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और टू फोर्टीन आ गए यहाँ पर। अब इसको माइनस कर देंगे। अब 5 में से 8 माइनस नहीं हो सकता, 15 में से 8 माइनस किया 7 आया, यहाँ रह गया 1। अब 1 में से 2 माइनस नहीं हो सकता, यहाँ से कैरी किया 11 में से 2 माइनस किया 9, और यहाँ रह गया 5, 5 में से 4 माइनस किया 1। अब हमने क्या करना है, 357 को 197 से डिवाइड करना है। अगर हम इसको करते हैं 2 से तो हमारा क्या है, बिगर, बिगर नंबर आएगा, तो हम ये 1 पे ही जाएगा। वन ज़ा नाइन्टी, वन नाइन्टी सेवन, सेवन में से माइनस किया सेवन जीरो आया, 5 में से 9 माइनस नहीं कर सकते तो यहाँ से कैरी किया 15 में से 9 माइनस किया तो 6, यहाँ रह गया 2, 2 में से 1 माइनस किया 1। अब हम क्या करेंगे, 197 को 160 जो हमारा रिमाइंडर है उससे डिवाइड करेंगे। अब ये किस पे जाएगा, ये भी हमारा 1 पे ही जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 7 एज इट इज, 9 में से 6 माइनस किया तो 1 आया। अब हम 160 से करेंगे, ठीक है, तो नहीं 9 में से 6 माइनस किया 3 आया, 37, 1 में से 1 माइनस किया 0। अब 37 से करेंगे तो किस पे जाएगा ये, तो अब ये देख लो आप, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, तो यहाँ पर 7 है तो 5 से करेंगे तो बिगर नंबर आएगा। तो 37 को 4 से करके देख लेते हैं तो हमारे पास कितना आ गया 148, 37 फोर ज़ा 148 माइनस किया 10 में से टू एट माइनस किया 2, 5 रहेगा, 5 में से 4 माइनस किया 1। अब 37 है तो 12 थ्री ज़ा कितना होता है 36, फिर 1 रह गया 12, 1 ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व। अब बच्चों इसका एच सी एफ क्या आ रहा है, 1 आ रहा है, ठीक है ना। तो मतलब कि ये तो या तो नंबर इटसेल्फ पे कटेगा या 1 पे जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे नंबर क्या हो गए, को प्राइम हो गए, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे so H C F is 1, so 357 and 1625 are co primes. ठीक है बच्चों, अगर आपको को प्राइम्स के बारे में पूछा जाए कि हाँ भी नंबर को प्राइम्स है कि नहीं है, तो उनका एच सी एफ 1 आना चाहिए। अगर 1 आ रहा है तो वो नंबर हमारे क्या होते हैं, को प्राइम होते हैं। ठीक है बच्चों, इसके साथ ही हमने एक्सरसाइज सी के सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। आई होप आपको हर क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। वीडियो यूजफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.